Hello friends, welcome back to my YouTube channel Visa Convention. आज मैं आप सबके सामने एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेके आई हूँ। आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Canada के Langara College के बारे में। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो काफ़ी यूज़फुल हो सकती है, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। तो अब हम वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि Langara College Canada की किस प्रोविंस में है। तो यह कॉलेज Canada की ब्रिटिश Colombia प्रोविंस के वैंकूवर सिटी में है। तो अब हम बात करते हैं इस कॉलेज के कितने कैंपस हैं। तो इस कॉलेज के टोटल 2 कैंपस हैं, उनमें से एक Langara College है और दूसरा वेस्ट ब्रॉडवे सेंटर है। अब हम बात करते हैं कि क्या यह कॉलेज पब्लिक फंडेड है या प्राइवेट कॉलेज है। तो यह एक पब्लिक फंडेड कॉलेज है और DLI approved है। यह कॉलेज 1994 में एस्टेब्लिश हुआ था। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि इस कॉलेज में कौन कौन से कोर्सेज अवेलेबल हैं। तो इस कॉलेज में अंडर ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन दोनों ही तरह के कोर्सेज अवेलेबल हैं। इसके बाद अब हम बात करते हैं कि इस कॉलेज में कौन कौन से प्रोग्राम्स अवेलेबल हैं। तो इस कॉलेज में सभी तरह के प्रोग्राम्स अवेलेबल हैं। Arts, medical, non medical, humanity, business, economics, सभी तरह के प्रोग्राम्स इस कॉलेज में अवेलेबल हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि Langara College में कौन कौन से इंटेक्स अवेलेबल हैं। तो इस कॉलेज में जैन, मई और सितंबर तीनों ही इंटेक्स अवेलेबल हैं। इसके बाद अब हम बात करते हैं अकेडमिक रिक्वायरमेंट्स की। अगर आप इस कॉलेज में अप्लाई करना चाहते हैं तो आपकी प्रीवियस एजुकेशन में मिनिमम 60% स्कोर होने ज़रूरी हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं आइल्स रिक्वायरमेंट की। अगर आप इस कॉलेज में अंडर ग्रेजुएशन में अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके ओवरऑल 6 बैंड स्कोर होने ज़रूरी हैं और ईच मॉड्यूल में भी 6 बैंड स्कोर होने ज़रूरी हैं। इसके अलावा अगर आप पोस्ट ग्रेजुएशन में अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके ओवरऑल 6.5 स्कोर होने ज़रूरी हैं और ईच मॉड्यूल में 6 बैंड स्कोर होने ज़रूरी हैं। अगर आपके किसी एक मॉड्यूल में 5.5 स्कोर हैं तो आप इस कॉलेज में अप्लाई करने के लिए एलिजिबल नहीं हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं पीटी रिक्वायरमेंट की। अगर आप इस कॉलेज में अप्लाई करना चाहते हैं तो पीटी में आपके ओवरऑल 59 स्कोर होने ज़रूरी हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं टफल रिक्वायरमेंट की। अगर आपने टफल टेस्ट इंटरनेट बेस्ड दिया हुआ है तो आपके ओवरऑल 80 स्कोर होने ज़रूरी हैं और ईच सेक्शन यानी कि लिसनिंग, रीडिंग, राइटिंग और स्पीकिंग में 20 स्कोर होने ज़रूरी हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं पेपर बेस्ड टेस्ट की। तो अगर आपने टफल टेस्ट पेपर बेस्ड दिया हुआ है तो आपके ओवरऑल 550 स्कोर होने ज़रूरी हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं गैप ड्यूरेशन की। तो अगर आप इस कॉलेज में अंडर ग्रेजुएशन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो 2 इयर्स का और अगर आप पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो 5 इयर्स का गैप एक्सेप्टेबल है। बट इस गैप के ड्यूरिंग आपने क्या एक्टिविटी करी है, आपको इसकी जस्टिफिकेशन कॉलेज को प्रोवाइड करनी होगी। नेक्स्ट हम बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ीस की।
अगर आपने इस कॉलेज में अप्लाई करना है तो इस कॉलेज की जो एप्लीकेशन फ़ीस है वो 155 कैनेडियन डॉलर है, जो कि नॉन रिफंडेबल है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि इस कॉलेज से लेटर ऑफ अप्रूवल आपको कितने दिनों में मिल जाता है। तो इस कॉलेज से जो आपको लेटर ऑफ अप्रूवल है वो विद इन 1 मंथ मिलता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि इस कॉलेज की अप्रोक्सीमेट ट्यूशन फीस कितनी है। तो इस कॉलेज की जो अप्रोक्सीमेट ट्यूशन फीस है वो 18,000 कैनेडियन डॉलर है, जो कि प्रोग्राम टू प्रोग्राम वेरी करती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि इस कॉलेज में वीकली क्लासेस कितने दिनों की अवेलेबल होती है। तो इस कॉलेज में जो वीकली क्लासेस है वो 3 to 4 days की अवेलेबल होती हैं। इसके बाद अब हम बात करते हैं कि क्या इस कॉलेज में CONDITIONAL OFFER LETTER अवेलेबल है। तो इस कॉलेज में CONDITIONAL OFFER LETTER भी अवेलेबल है। इसके साथ ही यहाँ पोस्ट स्टडी Work permit भी अवेलेबल है। CONDITIONAL OFFER LETTER और पोस्ट स्टडी Work permit के बारे में मैंने एक डिटेल में अलग से वीडियो बनाया है। जिन स्टूडेंट को CONDITIONAL OFFER LETTER और पोस्ट स्टडी Work permit के बारे में इंफॉर्मेशन नहीं है, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करूंगी, वहां से जाके आप चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं कोऑप प्रोग्राम्स की। तो इस कॉलेज में कोऑप प्रोग्राम्स यानी कि इंटर्नशिप प्रोग्राम्स भी अवेलेबल हैं। इसके बाद अब हम बात करते हैं अकोमोडेशन की। इस कॉलेज में अकोमोडेशन फैसिलिटी भी अवेलेबल है। तो फ्रेंड्स, ये थी Langara College के बारे में कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन। I hope आपको आज की मेरी वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर आपको मेरी वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको मेरे आने वाले इन्फॉर्मेटिव वीडियोस की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहे। इसके अलावा अगर आपकी वीज़ा फाइलिंग से रिलेटेड या फिर एडमिशन प्रोसेस से रिलेटेड किसी भी प्रकार की कोई भी क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। जितना पॉसिबल होगा मैं टाइम टू टाइम आपके कमेंट्स का रिप्लाई करने का ट्राई करूँगी। इसके अलावा आप मुझे स्क्रीन पर दिए गए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म या फिर दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर से भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। Thank you friends.